अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सागो वड़ा और ये बहुत ही मज़ेदार बनता है, एकदम अलग स्टाइल में मैंने बनाया है और बहुत ही टेस्टी और बहुत जल्द बन जाता है। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं बिना वक्त को ज़ाया किए हुए। तो यहाँ मैंने Sabudana ले लिया है दो कटोरी। पानी इतना डालना है कि हमारा Sabudana अच्छे से भीग जाए। फिर यहाँ मैंने एक जार में छः से सात लहसुन के ज़वे, एक टुकड़ा मैंने लिया है इसमें अदरक का, पुदीना और हरी मिर्च डाल के अच्छे से पीस लेंगे। फिर यहाँ मैंने पाँच छः उबले हुए आलू लिए हैं। फिर अच्छे से मैंने यहाँ मैशर से मैश कर लेना है, बिल्कुल भी लम्स ना रहे। बस अच्छे से मैश होने के बाद दो घंटे के बाद मैंने Sabudana को अच्छे से छान लिया तो इसका पानी एकदम हमें छान लेना है। फिर हम इसमें डाल देंगे बाउल में। फिर जो पेस्ट तैयार किया था उसे डाल देंगे। और यहाँ मैंने लिया है भुना हुआ सेंग दाना का पाउडर, उसे हम डाल देंगे एक कटोरी। कुटी हुई लाल मिर्च वन टेबल स्पून, नमक वन टेबल स्पून, गरम मसाला वन टेबल स्पून, लाल मिर्चों पाउडर वन टेबल स्पून और चाट मसाला वन टेबल स्पून। सारी चीज़ डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर यहाँ मैंने कॉर्नफ्लावर एक कप डाल दिया है छोटे कप से, फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ में लगा लेंगे तेल, फिर अच्छे से हम इसे गोला गोला का शेप दे देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं। और सारे के सारे टिक्कियाँ हमें ऐसे बना लेना है। तो यहाँ मैंने थोड़ा ज़्यादा बनाया है क्योंकि मैं स्टोर करके रखूँगी, फ्रोज़न करके रखूँगी और फिर इसे फ्राई करेंगे क्योंकि रमज़ान का महीना चल रहा है तो मैं अपना बना के रख देती हूँ, मैं फिर फ्राई करती हूँ। तो ये बहुत इजी भी रहता है और बहुत आसान भी रहता है और बहुत सही भी रहता है। तो और यहाँ मैंने फ्राई कर लिया है, एक साइड से हो जाए तो साइज़ को चेंज कर दे, अलट पलट दे, बस अच्छे से फ्राई हो जाए निकाल लें। बस हमारे यहाँ चटपटा सागो वड़ा बन करके रेडी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, फिर मुझे बताएँ कैसा बना। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार था, टेस्टी बहुत ज़्यादा था। अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।